Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे multiple choice questions MCQs of first chapter of chemistry. तो chemistry के अंदर फर्स्ट चैप्टर के जो mcqs हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। इनके आंसर्स जो है आपको बुक के एंड के अंदर इनके आंसर्स मिल जाएंगे, लेकिन हम यहाँ पर कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से देखेंगे कि इनके आंसर्स जो है वो कौन से होंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं और इनको डिस्कस करते हैं। हमारे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, आगे चल के हम शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस भी अपलोड करेंगे, तो उनके लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो mcqs है वो है melting point and boiling point regularly decrease downward in a group. तो किस ग्रुप में मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है नीचे जाने से, डाउनवर्ड जाने से डिक्रीज़ होती है, तो किस ग्रुप में होता है ये? अब हमें पता है कि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है वो फर्स्ट ग्रुप से, फर्स्ट ए ग्रुप से फोर ए ग्रुप तक जो है वो नीचे जाने से डिक्रीज़ होती है, और उसके बाद हमारे पास फाइव ए ग्रुप से लेकर एट ए ग्रुप तक नीचे जाने से इंक्रीज़ होती है। तो अब यहाँ पर ये फर्स्ट ए इनमें क्या होता है, नीचे जाने से डिक्रीज़ होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है वो हमारे पास ये अप्लाई होता है वन ए ग्रुप पे। तो वन ए ग्रुप यहाँ पर ऑप्शन जो है वो सही होगा, वो इसलिए क्योंकि वन ए ग्रुप के अंदर नीचे जाने से रेगुलरली डिक्रीज़ होती है, लेकिन बाकी ग्रुप्स में थ्री ए में या फोर ए में उनमें क्या होता है, लास्ट वाला जो एलिमेंट है उसकी डिक्रीज़ नहीं हो रही, उसकी फिर से इंक्रीज़ होने लग रही है। तो इसीलिए इनमें जो फर्स्ट ए ग्रुप है वो सबसे ज़्यादा इसमें जो है सूटेबल आंसर है। Melting point and boiling point regularly जो डिक्रीज़ होती है वो वन ए ग्रुप में होती है। बाकी दूसरों में जो है कहीं पर कोई एक्सेप्शन आ जाती है, जैसे कि थ्री ए में और फोर ए में, इनमें क्या होता है लास्ट में एक एक्सेप्शन आ जाती है। तो इस तरह से वन ए का जो है ए ऑप्शन सही होगा। नंबर टू पे आते हैं, the S block elements form sulph super oxide when burn in air is. तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करते हुए कौन सा एलिमेंट एस ब्लॉक एलिमेंट का जो है सुपर ऑक्साइड बनाता है? तो एस ब्लॉक एलिमेंट में सिर्फ दो ही ग्रुप आते हैं और उनमें सुपर ऑक्साइड जो बनाने वाले जो एलिमेंट्स हैं वो तीन हैं। हमारे पास वन ए ग्रुप में जो तीन पहले दो एलिमेंट्स हैं लिथियम और सोडियम, ये क्या है, लिथियम हमारे पास बनाता है ऑक्साइड, नॉर्मल ऑक्साइड, और हमारे पास सोडियम जो है ये क्या बनाता है, पर ऑक्साइड। बाकी जो तीन है ये सारे क्या बनाते हैं, पोटेशियम और रूबिडियम, सीजियम, ये तीनों क्या बनाते हैं, सुपर ऑक्साइड। तो अगर इनमें पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम कोई मौजूद है तो वही आंसर सही होगा। तो इसमें यहाँ पर हमारे पास पोटेशियम मौजूद है तो इसका ये आंसर सही होगा कि पोटेशियम जो है ये सुपर ऑक्साइड बनाता है। बाकी सेकेंड ए ग्रुप में कोई भी एलिमेंट सुपर ऑक्साइड नहीं बनाता। तो एस ब्लॉक एलिमेंट में सिर्फ पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, ये तीन एलिमेंट्स हैं जो सुपर ऑक्साइड बनाते हैं। उसके बाद हमारे पास है the general formula of nitrides of Alkaline earth metal is. तो नाइट्रो नाइट्राइड्स का कौन सा जनरल फार्मूला होगा? तो हमें पता है नाइट्रोजन गैस जब रिएक्शन करती है मेटल्स के साथ तो क्या बनाती है, हमारे पास नाइट्राइड्स बनाती है। तो अब अल्कलाइन अर्थ मेटल है, उनकी वैलेंसी क्या होगी, उनकी वैलेंसी होगी प्लस टू और जबकि नाइट्रोजन की है माइनस थ्री। तो अब नाइट्रोजन की जो वैलेंसी है वो अल्कलाइन अर्थ मेटल के पास चली जाएगी, मतलब एम थ्री हो जाएगा, और एन जो है ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसकी वैलेंसी इस नाइट्रोजन के नीचे चली जाएगी, तो एम थ्री एन टू हो जाएगा। अब एम थ्री एन टू कहाँ मौजूद है, यहाँ पर हमारे पास डी ऑप्शन में मौजूद है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। उसके बाद हमारे पास है फोर्थ, फोर्थ है the alkaline, alkali metals that give yellow colour in flame test is. तो ये तो सिंपल हमारे बुक में लिखा हुआ है, सो, सोडियम जो है ये येलो कलर देता है फ्लेम के अंदर। अब फाइव में है the chemic, chemical commonly used in fireworks is. तो फायरवर्क्स के अंदर, पटाखों के अंदर कौन सा केमिकल्स जो है कॉमनली यूज़ होता है, तो इसका सही आंसर है पोटेशियम नाइट्रेट, के एन ओ थ्री। तो के एन ओ थ्री इसे हम कहते हैं पोटेशियम नाइट्रेट, और ये जो है ये यूज़ होता है हमारे पास फायरवर्क्स के अंदर, पटाखों के अंदर। उसके बाद हमारे पास है सिक्स, सिक्स के अंदर क्या आ रहा है, cathode in Castner Kellner cell is. Castner Kellner cell जिसमें हम N A O H sodium hydroxide की प्रिपरेशन करते हैं, तो इसके अंदर जो है कौन सा हमारे पास कैथोड होता है, कौन सा सब्सटेंस जो है कैथोड होता है, तो टाइटेनियम ब्लॉक्स है या मर्क्यूरी है या कार्बन रॉड्स है या आयरन कंटेनर है। तो इसमें हमारे पास जो मर्क्यूरी होता है सर्कुलेट करता हुआ, ये सही ऑप्शन होगा मर्क्यूरी एच जी। मर्क्यूरी जो है ये सर्कुलेट करता है और यही हमारे पास कैथोड होता है, जबकि टाइटेनियम ब्लॉक जो है ये एनोड होते हैं इस सेल के अंदर। उसके बाद नंबर सेवन पे आते हैं। नंबर सेवन में कह रहा है the diagonal member of beryllium is. तो आप बेरिलियम का डायगोनल मेंबर देख लें तो बेरिलियम टू ए ग्रुप से है और थ्री ए ग्रुप में जो सेकंड एलिमेंट होगा, यहाँ पर ये बेरिलियम मौजूद है और हमारे पास जो ये थ्री ए ग्रुप में जो सेकंड एलिमेंट होगा वो इसका डायगोनल होगा। तो सेकंड एलिमेंट कौन सा है, यहाँ पर एल्यूमिनियम है, आप पीरियडिक टेबल में देख सकते हैं। तो ये डायगोनल एलिमेंट है। The catalyst commonly used in conversion of sulphur dioxide into sulphur trioxide during the preparation of sulphuric acid. Sulphuric acid की प्रिपरेशन करते हुए कौन सा कैटलिस्ट जो है वो कॉमनली यूज़ होता है, तो इसका हमारे पास आंसर है vanadium pentoxide V two O five. हमने कहा था कि ये जो कॉन्टैक्ट टावर था उसके अंदर ये कैटलिस्ट यूज़ हो रहा था, क्योंकि ये जो रिएक्शन था ये रिवर्सिबल था, इसीलिए हम वेनेडियम पेंटाऑक्साइड को एज ए कैटलिस्ट यूज़ कर रहे थे। Oil of vitriol refers to, oil of vitriol किसे कहते हैं, तो हमें पता है कि ऑयल ऑफ विट्रियोल हम सल्फ्यूरिक एसिड को कहते हैं, और क्यों कहते हैं, क्योंकि ये ग्रीन विट्रियोल से प्रोड्यूस होता है, और ग्रीन विट्रियोल क्या है हमारे पास F E C L three है। तो ये हमारे पास ग्रीन विट्रियोल था और इसके अंदर से सल्फ्यूरिक एसिड को प्रोड्यूस किया जा रहा था, इसीलिए हम इसीलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, ऑयल ऑफ विट्रियोल कह रहे हैं सल्फ्यूरिक एसिड को। लास्ट हमारे पास Mcqs है the best oxidising agent among halogens is. तो अब हैलोजेंस में सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, वो हमारे पास है फ्लोरीन। अब ये आपको कैसे पता चलेगा, ये आपको पता चलेगा इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से। फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है और फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो इसकी वजह से ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को जल्दी से गेन कर लेगा और जितना इलेक्ट्रॉन जो जल्दी से गेन करेगा वो जल्दी से रिड्यूस हो जाएगा और उसे हम बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहेंगे, जो रिड्यूस होता है खुद और दूसरों को ऑक्सीडाइज कर देता है। तो होपफुली ये आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नेक्स्ट वीडियो में हम शॉर्ट क्वेश्चंस को भी इंशाल्लाह सॉल्व करेंगे और तब तक के लिए thank you so much for watching. और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।